₹1,000 8% 3 year bond. तो Macaulay Duration जो होता है, Macaulay Duration उसका रफ मतलब ये होता है, Macaulay Duration का अप्रोक्सीमेट मीनिंग ये है, in how many years will the investor recover his or her money, कितने टाइम में पैसा वापस आएगा। That is the meaning of Macaulay duration. समझ में आ रहा है? अच्छा, तो सी सबसे पहले ये अगर ₹1,000 8% नहीं बट जीरो कूपन बॉन्ड होता, अगर ये जीरो कूपन बॉन्ड होता तो सारा पैसा कब आता? 3 साल के बाद आता एक साथ, यस और नो?
Yes.
तो जीरो कूपन बॉन्ड का जो Duration है, Macaulay duration, it is nothing but maturity, मतलब आंसर वुड have been 3, कि सारा पैसा 3 साल के बाद आ रहा है। तो अगर ₹1,000 3 ईयर जीरो कूपन बॉन्ड है तो उसका Macaulay Duration होता 3 साल। लेकिन ये वाला जो बॉन्ड है उसमें कूपन है, तो कूपन है मतलब आपका पैसा 1 साल में 80 रुपए मिल रहा है, 2 साल में 80 रुपए मिल रहा है और 3 साल में 1080 मिल रहा है। मतलब पैसा लौटना 1 साल से शुरू हो रहा है। Is this correct? कुछ पैसा 1 साल पे आ रहा है, कुछ पैसा 2 साल पे आ रहा है और कुछ पैसा 3 साल पे आ रहा है। तो इसकी मैं एवरेज ले सकता हूं, 1 साल, 2 साल, 3 साल का एवरेज ले सकता हूं, बट ऑब्वियसली सिंपल एवरेज नहीं चलेगा। मुझे ज्यादा इंपॉर्टेंस कौन से साल को देना पड़ेगा? ज्यादा इंपॉर्टेंस कौन से साल को देना पड़ेगा? थर्ड, क्योंकि ऑलमोस्ट सारा पैसा तो थर्ड साल पे आ रहा है ना, इजंट it? बहुत सारा पैसा तो थर्ड साल पे आ रहा है, तो थर्ड साल पे आपको ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा। Is this clear?
और दूसरा जो एंगल है ये आपके कैश फ्लोज है, और दूसरा होता है टाइम वैल्यू ऑफ मनी। तो हमको सिर्फ कैश फ्लो नहीं, कैश फ्लो का प्रेजेंट वैल्यू देखना पड़ेगा। तो मान लो मार्केट में YTM चल रहा है 10%, मार्केट में YTM क्या चल रहा है 10%, मतलब मार्केट में इंटरेस्ट रेट चल रहा है 10%। तो ये सारे कैश फ्लो का प्रेजेंट वैल्यू ढूंढना पड़ेगा। तो 80 का प्रेजेंट वैल्यू क्या होगा? 80 अपॉन 1.1 रेस टू 1। बताओ मुझे जरा कितना आएगा आंसर?
72.7.
72.7। फिर ये 80 रुपीज 2 साल बाद आ रहे हैं, तो ये रेस टू 2 हो जाएगा। How much is that?
66.6.
66.12।
66.12. 12.
और ये तीसरा जो आ रहा है 1080, वो 3 साल पे आ रहा है, तो divide by 1.1 raise to 3,
811.42.
811.42। तो ये जो मेरे टाइम है 1 साल, 2 साल, 3 साल, उनका मेरे को वेटेड एवरेज लेना पड़ेगा। और वेट्स क्या होंगे? ये 3 वेट्स होंगे मेरे। तो मेरा जो Macaulay Duration होगा वो ऐसा दिखेगा। Macaulay duration will be equal to, weighted average कैसे ढूंढते हैं? This into weightage, ये वेटेज है, प्लस 2 इंटू इसका वेट, प्लस 3 इंटू ये वेट, और डिवाइडेड बाय वेट्स का टोटल। तो बताओ क्या होगा? How much, कितना आंसर आ रहा है?
2.78.
2.78। All of you?
Yes, sir.
तो ये आपका 2.78 आया। तो this is your Macaulay duration. अगर 2.78 ईयर से कम होल्ड करते हो तो it is a short period, और अगर 2.78 ईयर से ज्यादा होल्ड करते हो तो it is a long period. That is the importance of Macaulay duration. सबको समझ में आया Macaulay Duration का मतलब?